हेलो बच्चों, मेरा नाम है अनिला थॉमस। आज मैं एक पाठ जैव विविधता और संरक्षण कक्षा आठवीं जीव विज्ञान का समझाने जा रही हूँ। हम अपने चारों ओर विभिन्न प्रकार के पौधों और जानवरों को देखते हैं। इन जीवों की अपनी विशिष्ट विशेषताएँ होती है और ये एक दूसरे से भिन्न होते हैं। विभिन्न जीवित जीवों के योग को जैव विविधता के रूप में जाना जाता है। आइए अब जैव विविधता के बारे में जानें। तो इस पाठ के पूरा होने के बाद आप जान सकेंगे जैव विविधता और इसका महत्व, वनों की कटाई, वनों की कटाई के कारण, वनों की कटाई के परिणाम, जैव विविधता क्या है। हम जानते हैं कि पृथ्वी ग्रह पौधों और जानवरों की बहुत सारी प्रजातियों से भरा पड़ा है। वैज्ञानिकों के अनुसार पृथ्वी पर लगभग 70 से 100 लाख प्रजातियाँ हैं। इन सभी जीवों के योग को जैव विविधता कहते हैं। जैव का अर्थ है जीवन और विविधता का अर्थ है विविधता यानी भिन्न। इस प्रकार जैव विविधता का अर्थ है पृथ्वी पर विभिन्न प्रकार के जीवन रूप और सभी जीवित चीजों की आवश्यक परस्पर निर्भरता। महत्वपूर्ण शब्द जैव विविधता, वनों की कटाई।
शहरीकरण, खुदाई, जंगल की आग, चक्रवात और ग्लोबल वार्मिंग। आइए जैव विविधता पर अवधारणा मानचित्र देखें। क्या आप जानते हैं कि वर्तमान में हमें कई किस्मों के पौधे, पशु और पक्षी क्यों नहीं मिल रहे हैं? वे हमारे परिवेश से गायब क्यों हो जाते हैं? लगभग 30-40 वर्ष पूर्व विभिन्न प्रकार के पक्षी जैसे सारस, गौरैया, तोता आदि सामान्य रूप से देखे जाते थे। गौरैया बड़ी संख्या में कम हो गई है। पहले गाँव में कभी-कभार ही बंदर घुसते थे, अब बार-बार आ रहे हैं। वन सुअरों की संख्या बढ़ रही है और फसलों को नुकसान पहुँचा रही है। जो जीव आमतौर पर पहले देखे जाते थे, वे अब लुप्त हो गए हैं। मनुष्य अपनी सुख सुविधाओं के लिए प्राकृतिक संसाधनों को नष्ट कर रहा है। बड़े पेड़ कई पक्षियों, जानवरों और कीड़ों के लिए मेजबान हैं, लेकिन अब सड़कों को चौड़ा करने के लिए काट दिए जाते हैं, जिससे वन क्षेत्र कम हो जाता है। अतः वनों की कटाई जैव विविधता के नुकसान का मुख्य कारण है। आइए जानते हैं वनों की कटाई और इसके कारणों के बारे में।
पृथ्वी पर पौधों और जानवरों की एक विशाल विविधता मौजूद है। वे मानव जाति के कल्याण और अस्तित्व के लिए आवश्यक है। आज इन जीवों के अस्तित्व के लिए एक बड़ा खतरा वनों की कटाई है। वनों की कटाई का अर्थ है जंगलों को साफ करना और उस भूमि का अन्य उद्देश्यों के लिए उपयोग करना। नीचे बताए गए कुछ उद्देश्यों के लिए जंगल में पेड़ काटे जाते हैं। खेती के लिए भूमि प्राप्त करना, घरों और कारखानों का निर्माण, फर्नीचर बनाना या ईंधन के रूप में लकड़ी का उपयोग करना। वनों की कटाई के कुछ प्राकृतिक कारण जंगल की आग और गंभीर सूखा है। कृषि विस्तार। बढ़ती हुई जनसंख्या के साथ खाद्यान्न उत्पादन की अत्यधिक मांग है। इसलिए फसल उत्पादन और मवेशियों के चरने के लिए बड़ी संख्या में पेड़ काटे जाते हैं। कृषि की जरूरतों के लिए भूमि प्राप्त करने के लिए 40 प्रतिशत से अधिक जंगलों को साफ किया जाता है। शहरीकरण। आवास और बंदोबस्त स्थापित करने के लिए अधिक भूमि का उपयोग किया जाता है। शहरीकरण के कारण सड़कों का निर्माण, घरों का विकास, खनिज दोहन और उद्योगों का विस्तार जैसी आवश्यकताएँ भी उत्पन्न होती है।
इसी सभी जरूरतों को पूरा करने के लिए वनों को नष्ट किया जाता है। खुदाई, कोयले, हीरे और सोने के खनन के लिए बड़ी मात्रा में वन भूमि की आवश्यकता होती है। इसलिए वन क्षेत्र को साफ करने के लिए बड़ी संख्या में पेड़ काटे जा रहे हैं। इसके अलावा खनन से निकलने वाला कचरा पर्यावरण को प्रदूषित करता है। बांधों का निर्माण। बढ़ती आबादी के लिए जलापूर्ति बढ़ाई जाए, इसलिए बड़े आकार के बाँध बनाए जाते हैं और बड़े पैमाने पर वन क्षेत्र को साफ किया जा रहा है। लकड़ी उत्पादन। हमें अपने दैनिक जीवन की जरूरतों के लिए लकड़ी की आवश्यकता होती है। कागज, माचिस, फर्नीचर जैसे लकड़ी आधारित उद्योगों को पर्याप्त मात्रा में लकड़ी की आपूर्ति की आवश्यकता होती है। लकड़ी सबसे अधिक इस्तेमाल किया जाने वाला ईंधन है। इस प्रकार ईंधन की आपूर्ति के लिए बड़ी संख्या में पेड़ काटे जा रहे हैं। अवैध लकड़ी काटने से बड़ी संख्या में पेड़ नष्ट हो जाते हैं। ये कुछ मूल्यवान पौधों के नष्ट होने का मुख्य कारण है। जंगल की आग। कई जंगलों में अक्सर आग लग जाती है। वे मनुष्यों, दुर्घटनाओं या प्राकृतिक कारकों के कारण हो सकते हैं। जंगल की आग हर साल हजारों एकड़ वन भूमि को नष्ट कर देती है। इससे जैव विविधता और अर्थव्यवस्था को भी नुकसान होता है।
चक्रवात। चक्रवात बड़े पैमाने पर पेड़ों को नष्ट कर देते हैं। वे न केवल पेड़ों को नष्ट करते हैं, बल्कि कई लोगों की आजीविका को भी प्रभावित करते हैं। क्या आप वनों की कटाई के परिणाम जानते हैं? वनों की कटाई के परिणाम स्वरूप विभिन्न हानिकारक परिणाम होते हैं, जिसमें शामिल है वनों की कटाई से पृथ्वी पर तापमान और प्रदूषण का स्तर बढ़ जाना। ये वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड के स्तर को बढ़ाता है। भूजल स्तर भी नीचे चला जाता है। वनोन्मूलन से प्रकृति का संतुलन बिगड़ जाता है। वर्षा और मिट्टी की उर्वरता में कमी आ जाती है। बाढ़ और सूखे जैसी प्राकृतिक आपदाओं की संभावना बढ़ जाती है। बढ़े हुए CO2 स्तर का हानिकारक प्रभाव। हम जानते हैं कि प्रकाश संश्लेषण के लिए पौधों को कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता होती है। वनों की कटाई के परिणाम स्वरूप केवल कम पेड़ वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड के स्तर को बढ़ाते हैं। ये ग्लोबल वार्मिंग का कारण बनता है। पृथ्वी पर तापमान में वृद्धि जलचक्र को बाधित करती है और वर्षा को कम कर सकती है और सूखे का कारण बन सकती है। पाठ की प्राप्ति या याद रखने योग्य पॉइंट्स। पौधों और जानवरों में दिखाई देने वाली विविधता और परिवर्तनशीलता को जैव विविधता कहा जाता है। वनों की कटाई का अर्थ है जंगलों को साफ करना और उस भूमि का अन्य उद्देश्यों के लिए उपयोग करना। वनों की कटाई से पृथ्वी पर तापमान और प्रदूषण का स्तर बढ़ जाता है।
वनों की कटाई के परिणाम स्वरूप केवल कम पेड़ वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड के स्तर को बढ़ाते हैं, जिससे ग्लोबल वार्मिंग होती है।